हाई फ्रेंड्स मैं विकाश रवास्ता हूँ आज हम लों चलेंगे जिवदानी मंदिर जिवदानी मंदिर महाराष्ट्रा राजी के पालगर जिले में स्थित हैं चली शुरू कट्टे अभी मैं वर्तवा अंधेरी वेश्ट में हूँ और बस पकडने के लिए यारियोड बस फ्रेंड्स ये हैं वर्तवा का बस स्टेशन देखिए ये इतनी लंबी लाइन है लोग अंधेरी स्टेशन जाने के लिए खड़े हैं और हमें भी इस लाइन में लगना है तो चलिए लगते हैं लाइन में फ्रेंड्स जब तक हम सफर में हैं तब तक मैं आपको इस मंदिर के बारे में कुछ बता देता हूँ जिवदानी मंदिर भारत देश के महाराष्टर राजी के ठाने के विरार मेश्थी थे जिवदानी मंदिर का निर्माट एक पहाड़ी की चोटी पर किया गया है जिवदानी मंदिर के बारे में भारती हिंदु ग्रंथों में भी बताया गया है भारतिय पुरानों के अनुसार यह मंदिर बहुत पुराना है मंदिर का निर्माट पांड़ों के द्वारा करवाया गया था यह लीजए हम पहुंच गया है पर तेंद मेरे से लेंगे ट्रहिं हैंतों चखते हैं करकम आपए चलते करें हैं तो कराउड सामने में दख रही है सह Come कि लिए अ कि दो कि है आधे क accurately कि अधिक के लिए तो भीम काया हो। है, पूलते हैं हैं टेकल्विस्था के लिए आधे लिए बीधर के लिए तो इसे सामने में देख रिए टिकेटाओं चोंग दो फ्रेंड्स है यह विरार की ट्रेन जो हमें हमारे गंतव्यय सक पहुंच़ाएगी देखे कितने आराम से धीरे धीरे वह आ रही है बहुत सारे लोग इस ट्रेन का इंतिसार कर रहे क्योंकि बहुत सारे लोगों को अधर जाना होता है तो चलिए हम लोग भी स्ट्रेंड में बैठते हैं और मजा लेते हैं सफर का अंधरी स्ट्रेशन से आपको विर्यारे स्ट्रेशन 15 किलोमेटर के दूरी परिस्थी थे आपको रास्ते में मलाड कांधी वली गोरी वली मीरा रोड ये सारे स्ट्रेशन मिलेंगे विस रास्ते में आपको बहुत बड़े बड़े गंडिंग से अपनों को मिलेंगे में अक्सर आपको हर जगा मिल जाएगा और ये खुशूरत नजारा है नाए गाहों के पास ऐसा लगता है कि समंदर और पहारिया आपस में मिल ग चुके हैं थोड़ी देर में विरार आने वाला है और ये रही वह पहाड़ी ये देखिए आप मेरी उंगली के सीध में देख सकते हैं वह पहाड़े जिस पर जिवदानी माता का मंदिर बना हुआ है हमें वहीं जाना है और इस तरह से ये रहा विरार स्टेशन ये रहा हमा हाँ तो फ्रेंड्स फैनली हम पहुंच गए है यहां पर जुदानीवाता मंदिर के पास में मैं आपको मंदिर दिखा देता हूं माता रानी के लिए प्रसाद लेना भी बहुत ज़रूरी है इसलिए हम लोग इस दुकान पर आये हैं प्रसाद लेने के लिए फ्रेंड्स यह इस दुकान का ओनर है हम लोगों ने यहां से प्रसाद दिया है माता रानी के लिए आप लोग भी जब भी यहां पर आये दर्शन किरने के लिए तो फ्रेंड्स आप लोग देख सकते हैं यह सामने रहा जुदानी माता का मंदीर हम लोग वहां पर जाने वाले हैं और यही हमारा सफर है यही से हमारा सफर शुरू होता है मंदीर तक जाने के लिए कई सारे रास्ते हैं पनिकले रोपवे हैं और सीड़ी है हम सीड़ी से जाएंगे तो फ्रेंड्स यह है सीड़ी वाले रास तो फ्रेंड्स आप लोग देख सकते हैं कि सीडियों पर नंबर लिखे हुए हैं आप जितने सीडिय चड़ते हैं हर दस सेड़ी के बाद आपको नंबरिंग मिल जाएगा आप लोग हमारे पीछे बहुत ही मन-मोहग जिश्य देख सकते हैं चार और पहाड़िया हीं पहाड़िया हैं माते के रास्ते में कितना अनंदा रहा है बहुत अभी सफर औरताय करना है हम ठकेंगे नहीं जैमादाद जब कभी आप सफर में ठक्चा हो थोड़ी देर रुकर रिष्णाओ करें लेकिन सफर में आपना आगे बढ़ते रहना बहुत दोरी है इसलिए हम आगे बढ़ेंगे तो फ्रेंड्स हम लोग माता के मंदिर में पहुंच चुके हैं और आप मेरे सामने वो जिवदानी माता का सुन्दर द्रिश्य देख सकते हैं यहीं पर आने के लिए भक्तों के भारी भीड लगी रहती है आप देख सकते हैं कि कितना मनौरम द्रिश्य है यहां पर मौसम हमेशा ऐसे ही रहता है बहुत प्यारा बहुत खुद्चुर्ण फ्रेंड्स तो हम लोग देखें माता का दर्शन करने के बाद यहां काल भहरो मंदीर के पास और काली माता के मंदीर के पास आ गया है मेरे पीछे आप लोग काल भहरो का मंदीर देख सकते हैं और उसके दश्ट वगल में माकाली का मंदीर है आप देख सकते हैं और यहां पर आप मेरे पीछे जिदर भी नजर दोड़ा रहे हैं आप देख रहे हैं कि भक्तों के भीड लगी हुई है चारव और भक्त ही भक्त आपको दिख रहे हैं यहां पर बहुत ही मनोरम द्रिश्य हुआ है आप देख सकते हैं मैं आपको बाहर की ओर दिखाता हूं बाहर की नीचे की ओर हम पाड़ी को उपर खड़े हैं मातारानी का मंदीर पाड़ी को उपर हैं लेकिन पहाड़ी के नीचे बस क्या खुब्सूरत घर दिख रहे हैं आप मेरे तीछे देख सकते हैं जै हे महाकाली हे काली माता हमें अशिरवाद दें करें दो फ्रेंड्स आई आपको मिलन वाते हैं इस सफर के महाल सक्षित से में आया हूँ और इनका नाम सच्चिन पुजारिया और यह हमारेसी सब्सक्राद करने के लिए आए है थे एक बहुत ही रमाल्चक सफर रहा है अभी तक हम लोग और गूमने वाले हैं तो मैंने आपको दिखाए है फ्रेंड्स ये है फनिकलर रोपवे और उसके बगल में बना हुआ है सीड़ी आप दोनों में से किसी राष्टे से यहाँ पर आ सकते हैं उतरते समय तो बहुत ही मज़ा आ रहा है आप देख सकते हैं कैसे में मज़े करते हुए उतर गया हूँ तो फ्रेंड्स ये रहा जिवदानी माता का सफर पीछे मेरी जिवदानी माता हैं आप देख सकते हैं हम लोग अभी वही से आ रहे हैं तो हम लोगों ने पूरा सफर का मज़ा लिया माता रानी का दर्शन किया और आप मेरे चारों और का मनुरम दृष्य देख सकते हैं तो च शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें नमस्कार